हेलो दोस्तों, तो आज सीखने वाले हैं Chi Square test के बारे में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये देख सकते हैं ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। M B S, M B A, M P A, B B S, B B A, B C A के ला आपके कॉमर्स डिपार्टमेंट से हो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो आइए जानते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं टेबल ऑफ ऑब्जर्व वैल्यू, अगर इस प्रकार का टेबल दिया हो तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे वो आज सीखने वाले हैं। तो देरी ना करते हुए चलिए जानते हैं। तो यहाँ पे टेबल ऑफ ऑब्जर्व वैल्यू है, क्वालिफिकेशन दिया हुआ है मिडल स्कूल का, high school, bachelor, master, PhD और टोटल दिया हुआ है यहाँ पे। और यहाँ पे मेरा मैरिटल स्टेटस दिया हुआ है, never married, married, divorce, widow, total, ठीक है। तो ये आपको टेबल में दिया हुआ है। सो टेबल का कोई किसी तरह का भी क्वेश्चन आपको Chi Square test में आएगा तो वो कैसे सॉल्व करेंगे इस वीडियो में आप पूरा जान जाएंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन जो middle school, high school, bachelor, master, PhD है वो क्वालिफिकेशन के सट्टा कुछ भी दे सकता है, ठीक है। एक क्वालिफि दो देगा, एक क्वालिफिकेशन है, एक मैरिटल स्टेटस है, यहाँ पे दे सकता था। नंबर ऑफ वर्कर, एज दे सकता था। यहाँ पे क्वेश्चन किसी तरह का भी आ सकता है। सो याद रखना है किसी तरह का भी टेबल आए तो उसको Chi Square test से कैसे सॉल्व करेंगे, तो चलिए जानते हैं। तो सॉल्यूशन करने से पहले यहाँ पे देख सकते हैं ये क्वेश्चन है, नेवर मैरिड मिडल स्कूल में 18, नेवर मैरिड हाई स्कूल में 36, नेवर मैरिड बैचलर किया हुआ है 21, उसी तरह से नेवर मैरिड 9, इसी तरह से ये सब क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, स्टेप वाइज जाएंगे सॉल्यूशन करने से पहले। तो पहला लिखेंगे नोल हाइपोथेसिस। नोल हाइपोथेसिस का मतलब होता है यहाँ पे क्वेश्चन में क्या है, एक क्वालिफिकेशन है, एक मैरिटल स्टेटस है, ठीक है। तो नूल हाइपोथेसिस क्या बोलता है, इस ये दोनों के बीच में कुछ भी रिलेशन नहीं है, दोनों के बीच में क्या है, कुछ भी रिलेशन नहीं है। तो वही लिख देंगे यहाँ पे, there is no relation between the marital status and educational qualification. So ये आपको हमेशा याद ही रखना है, ये लाइन कंठ भी कर ले, याद कर ले, ये हमेशा लिखना होता है, there is no relation between the. इसके बाद ये जो सेंटेंस है यहाँ पे जो गिवन होगा क्वेश्चन में उसी तरह से लिख देना है, क्वालिफिकेशन एंड मैरिटल स्टेटस के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आपके क्वेश्चन में दिया होगा वो यहाँ पे लिख दीजिएगा। दूसरा स्टेप में लिखना होता है अल्टरनेट हाइपोथेसिस। इसका मतलब क्या है, ये जो मैरिटल स्टेटस और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन था इसके पास कुछ ना कुछ रिलेशन होगा, तो ये दोनों जो है इसके बीच कुछ रिलेशन है तो उसको बोलते हैं अल्टरनेट हाइपोथेसिस। तो वही लैंग्वेज में लिख देंगे, there is a significant relation between marital status and education qualification, ठीक है। अगर यहाँ पे स्टूडेंट दिया होता, ठीक है, क्वालिफिकेशन स्टूडेंट दिया होता तो there is significant relation between student and qualification of student लिख सकते थे अल्टरनेट हाइपोथेसिस में। और नुल हाइपोथेसिस में लिखते हैं there is no relation between the student and qualification, ठीक है, इस तरह से लिख सकते थे अगर वैसा क्वेश्चन आया तो। तो ये क्वेश्चन को देख रहे हैं तो इस क्वेश्चन में कहीं पे सिग्निफिकेंस लेवल नहीं दिया हुआ है। सो सिग्निफिकेंस लेवल अगर क्वेश्चन में दिया होगा तो सिग्निफिकेंस लेवल वही लेंगे स्टेप थ्री में, ये स्टेप थ्री है। और नहीं दिया हुआ है तो सिग्निफिकेंस लेवल हम अल्फा मान लेंगे फाइव परसेंट। फाइव परसेंट का मतलब होता है zero point zero five. Five by hundred करेंगे तो कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव। अगर ये क्वेश्चन में आपको दिया होगा तो हम लोग एज्यूम नहीं करेंगे, सिग्निफिकेंस लेवल वही ले लेंगे, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव। आपको सिग्निफिकेंस लेवल वन परसेंट दिया हुआ था, यहाँ पे लिखते हैं जीरो पॉइंट जीरो वन। अगर टेन परसेंट होता तो zero point one zero, hundred percent होता तो वन। यहाँ पे फाइव परसेंट हम लोग एज्यूम किए हुए हैं, सो फाइव बाई हंड्रेड करेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव हमारा सिग्निफिकेंस लेवल आ जाएगा। उसके बाद ऑब्जर्व वैल्यू के बाद हमको बनाना होता है एक्सपेक्टेड वैल्यू का एक टेबल बनाना होता है। ये टेबल देख ले, सेम टू सेम है, कुछ फ़र्क नहीं है, सिर्फ टोटल हटा दिया गया है, ठीक है। देख सकते हैं क्वालिफिकेशन है, मैरिटल स्टेटस है, यहाँ पे middle school, high school, bachelor, master, PhD, ठीक है। हम लोग सेम जो क्वेश्चन था ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं, जो यहाँ पे क्वेश्चन था सेम लिखे, सिर्फ टोटल और ये टोटल को हटाकर हम लोग एक्सपेक्टेड वैल्यू का टेबल बना दिए। सो अब इसका जो टेबल बनाए हैं तो आपको याद रखना है ये कैसे सॉल्व करेंगे। सो हमको इसको भरना है नेवर मैरिड, तो नेवर मैरिड को भरना है तो हम लोग नेवर मैरिड में क्वेश्चन में जाएंगे, ठीक है। नेवर मैरिड में ये है ये, ठीक है, इंटू ये डिवाइडेड थ्री हंड्रेड करेंगे, ये करेंगे, ठीक है। फर्स्ट के लिए क्या बोला मैंने, नाइन्टी ई टू थर्टी नाइन, ये कॉलम में पड़ता है ये, ठीक है। तो ये टोटल इंटू ये टोटल बाई पूरा टोटल करेंगे, तो वही यहाँ पे हम लोग कर लेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, nineteen into thirty nine by three hundred, तो जो हमारा वैल्यू आएगा वो कितना आ जाएगा, इलेवन पॉइंट सेवन आ जाएगा। कैलकुलेट करेंगे तो अब इसके निकालना है तो इसके लिए क्या करेंगे, देख सकते हैं ऊपर जाएंगे नाइनटीन इंटू नाइनटीन, अब इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे बाई थ्री हंड्रेड करेंगे, ठीक है। इसके लिए निकालना हो तो, तो वही करेंगे यहाँ पे, ठीक है, nineteen into nineteen, ninety into ninety by three hundred, इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा जो कैलकुलेटर आएगा, कैलकुलेशन करेंगे तो हमारा जो वैल्यू आएगा वो आएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। उसी तरह से इसके लिए निकालना हो, इसके लिए निकालना हो तो क्या करेंगे, फिर से फिर से टोटल इंटू टोटल करेंगे। इसके लिए निकाल रहे थे total into total by three hundred, ठीक है, वही करेंगे। सो समझ गए होंगे।
Ninety into eighty four by three hundred. तो जो हमारा वैल्यू आएगा वो आएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट टू। आप कैलकुलेटर चेक कर सकते हैं यहाँ पे, ये जो कैलकुलेटर है ninety into eighty four by three hundred करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ से देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव पॉइंट टू, वही मैंने लिखा है। <clears throat> उसी तरह से ये सब टेबल भर सकते हैं, ठीक है। सब ये सब टेबल उसी तरह से भर सकते हैं। मैं टेबल भर देता हूँ, आप लोग बना लीजिएगा, ठीक है। अब मैरिड के लिए इसके लिए निकालना हो तो क्या करते हैं, इसके लिए निकालना हो तो क्या करते हैं, इसके लिए जो निकालना होता तो क्या करते हैं, hundred fifty into thirty nine by three hundred करते, इस तरह से निकाल लेंगे, ठीक है। तो मैं टेबल भर देता हूँ, आप लोग उसी तरह से निकाल लीजिएगा। तो इस तरह से आप लोग पूरा टेबल भर लीजिएगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे यहाँ पे कैलकुलेशन नहीं लिख के डायरेक्ट आंसर लिख दिया है। ये सारे आंसर आप लोग निकाल सकिएगा, आपको टेक्निक तो मैंने बता चुका हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग ये पूरा कंप्लीट कर लीजिएगा, तो इतना आएगा, ठीक है। सपोज मैंने क्या बोला था इसमें, इसका वैल्यू निकालना हो, इस इसका वैल्यू निकालना हो तो क्या करते हैं हम लोग, thirty into thirty nine by three hundred करेंगे। इसका निकालना हो तो thirty into nineteen by three hundred करेंगे। इसका निकालना हो thirty into eighty four by three hundred करेंगे। इसका निकालना हो तो क्या करेंगे, hundred fifty into eighty four by three hundred करेंगे। इस तरह से निकाल सकते हैं। ये टेबल आप लोग एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाल लीजिएगा। इसके बाद एक और टेबल बनाना होता है, ठीक है। तो स्टेप फाइव में एक और टेबल बनाएंगे इसके बाद से, तो एक टेबल बनाएंगे इस तरह का। तो यहाँ पे देख सकते हैं कैलकुलेशन फॉर chi square. तो ये जो है अब chi square का कैलकुलेशन बनाएंगे, ठीक है, इस तरह से। सो इस तरह का आपको क्या करना है, एक टेबल बनाना है ऑब्जर्व वैल्यू का, एक्सपेक्टेड वैल्यू का, उसके बाद O minus E, observe value minus expected value, observe value minus expected value का स्क्वायर करेंगे, उसकी तरह से observe value minus expected value square by expected value का एक टेबल बना लेंगे। ये टेबल आपको याद करना है। तो ये टेबल बनाने के बाद यहाँ पे ऑब्जर्व वैल्यू कितना है, ये ऑब्जर्व वैल्यू है, टेबल ऑफ ऑब्जर्व वैल्यू है, यहाँ पे देख सकते हैं क्या है eighteen thirty six twenty one nine six. तो वही मैं यहाँ पे लिख दूंगा। यहाँ पे ऑब्जर्व वैल्यू eighteen thirty six twenty one nine six, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया eighteen thirty six twenty one nine six लिख दिया। उसके बाद क्या है twelve thirty six forty five thirty six twenty one, अब ये लिखूंगा, उसके बाद ये लिखूंगा और इसके बाद ये लिखूंगा। कंटिन्यूसली मैं इसमें लिखते चला जाऊंगा, ठीक है। तो वही मैं लिख देता हूँ, ठीक है। आप लोग उसी तरह से कर लीजिएगा। सिक्स के बाद क्या था, ट्वेल्व था, थर्टी सिक्स था, forty five, thirty six, twenty one था, ठीक है। ट्वेंटी वन के बाद क्या था यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग ट्वेंटी वन लिख सके हैं। उसके बाद क्या है six nine nine three three, तो वही लिख लेंगे।
यहाँ पे क्या लिख लेंगे, सिक्स नाइन थ्री थ्री लिख लेंगे, सिक्स नाइन नाइन। यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा मिस्टेक हो चुका है, six nine nine double nine है, डबल थ्री है, तो यहाँ पे एक छूट छूटा हुआ है, सिक्स डबल नाइन है और डबल थ्री है, ये नाइन है, ठीक है। उसके बाद क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं थ्री डबल नाइन सिक्स थ्री है, वही लिख लेंगे, थ्री डबल नाइन सिक्स थ्री। इस तरह से हम लोग कंप्लीट कर लेंगे ऑब्जर्व वैल्यू को। ऑब्जर्व वैल्यू कंप्लीट करने के बाद हम लोग एक्सपेक्टेड वैल्यू है, एक्सपेक्टेड वैल्यू का भी टेबल हम लोग बना चुके हैं, तो ये भी हम लोग सीरियली लिख लेंगे। Eleven point seven, twenty seven, twenty five point two, sixteen point two, nine point nine, nineteen point five, forty five, forty two, forty two, twenty seven, sixteen point five, three point nine, nine, eight point four, five point four, three point three, three point nine, nine, eight point four, five point four, three point three यहाँ पे लिख देंगे इस एक्सपेक्टेड वैल्यू में। तो चलिए हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे eleven point seven, twenty seven, twenty five point two, उसी तरह से यहाँ पे क्या है सिक्सटीन पॉइंट टू, उसके बाद नाइन पॉइंट नाइन, उसके बाद क्या है nineteen point five, forty five, forty two, twenty seven, sixteen point five, three point nine, three point nine के बाद क्या है यहाँ पे थ्री पॉइंट नाइन के बाद है nine, eight point four, five point four, three point three, three point nine, nine, eight point four, उसके बाद five point four, three point three, इस तरह से है। आप लोग को यहाँ पे दिखा सकता हूँ मैं। यहाँ पे मैंने क्या किया, ये लिखा, इसके बाद ये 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 लिख दिया मैंने, यहाँ पे टोटल आ गया आपका ऑब्जर्व वैल्यू, एक्सपेक्टेड वैल्यू आ चुका है, ठीक है। इस तरह से आप लोग लिख लीजिएगा। अब ओ माइनस ई का मतलब है ये अठारह से ग्यारह पॉइंट सात घटाएंगे तो हमारा कितना आ जाएगा सिक्स पॉइंट थ्री। इस thirty six minus twenty seven करेंगे तो हमारा नाइन आ जाएगा। Twenty one minus twenty five point two करेंगे तो माइनस फोर पॉइंट टू आ जाएगा। उसी तरह से nine minus sixteen point two करेंगे तो माइनस सेवन पॉइंट टू आएगा। इस तरह से आप लोग भर लीजिएगा टेबल। तो मैं भर कर दिखा देता हूँ। तो इस तरह से टेबल भर सकते हैं आप लोग, ठीक है। अब ओ माइनस ई का स्क्वायर कैसे किया, इसका स्क्वायर करते सिक्स पॉइंट थ्री का स्क्वायर करेंगे थर्टी नाइन पॉइंट सिक्स नाइन आ जाएगा, नाइन्टी नाइन का स्क्वायर करेंगे तो एटी वन आ जाएगा, माइनस फोर पॉइंट टू का स्क्वायर करेंगे तो सेवनटीन पॉइंट सिक्स फोर हो जाएगा। ये ओ माइनस ई का स्क्वायर है बोले तो इसका स्क्वायर करो, इसको स्क्वायर स्क्वायर करते चला जाओ। इस तरह से आप लोग वैल्यू निकाल सकिएगा, ठीक है। यहाँ पे आप लोग रोक के आप लोग देख सकिएगा, इस तरह से आप लोग पूरा वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग का वैल्यू आया होगा तो आप लोग निकाल सकते हैं इस तरह से, ठीक है। आप लोग वहाँ पे रोक लीजिएगा किस तरह से आया, ये आप लोग समझ गए होंगे। तो यहाँ पे है ओ माइनस ई का स्क्वायर बाई ई, अर्थात इसका मतलब क्या है, अब इसको डिवाइड करना है ई से, फिर इसको डिवाइड करेंगे इससे, इसको डिवाइड करेंगे इससे, इसको डिवाइड करेंगे इससे, इस तरह से करते चला जाएंगे। तो क्या वैल्यू आ जाएगा हमारा, अगर इसको इससे डिवाइड करेंगे थर्टी नाइन पॉइंट सिक्स नाइन को इलेवन पॉइंट सेवन से डिवाइड करेंगे तो कैलकुलेटर कर लीजिएगा, three point three nine nine three nine आ जाएगा। एटी वन डिवाइडेड ट्वेंटी सेवन करेंगे तो थ्री आ जाएगा। इसी तरह से आप लोग बढ़ते चले जाएंगे। मैं यहाँ पे टेबल भर देता हूँ, बड़ा वीडियो ना बन जाए इसलिए मैं टेबल भर देता हूँ, आप लोग निकाल लीजिएगा। तो हमारा हो चुका है टेबल कंप्लीट, देख सकते हैं यहाँ पे सारा मैंने निकाल चुका हूँ, तो आप लोग भी इस तरह से निकाल लीजिएगा। निकालने के बाद ठीक है, इसको सम लास्ट का जो वैल्यू आता है ये थ्री पॉइंट थ्री नाइन से थ्री, ये जो ऊपर का वैल्यू है ये सारे जोड़ देंगे, three point three nine plus three plus zero point seven plus three point two plus one point five three plus two point eight eight plus one point eight plus zero point two one plus three plus one point two two, इसको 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 सबको जोड़ देंगे हम लोग। तो इस क्या आ जाएगा हमारा समेसन ओ माइनस ई का स्क्वायर आ जाएगा बाई ई, कितना आ जाएगा, सारे को जोड़ देंगे तो हमारा जो वैल्यू आएगा twenty three point five two आ जाएगा। इस लास्ट का जो टेबल है, ये जो टेबल आया हुआ है लास्ट का वैल्यू सब जोड़ देंगे तो हमारा आएगा twenty three point two five two. तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, काई स्क्वायर, उल्टा एस लिख के काई स्क्वायर कैलकुलेटेड कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। इस कितना आया हमारा क्या chi square calculated twenty three point five two, इस तरह से आएगा। तो इतना कैलकुलेशन कर लीजिएगा। इतना करने के बाद अब आगे की तरफ चलते हैं। इतना करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, अब डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालेंगे। सो इसके बाद का जो वैल्यू है हम लोग क्या करेंगे, डिग्री ऑफ ऑफ फ्रीडम निकालेंगे। सो डिग्री ऑफ फ्रीडम का जो फॉर्मूला होता है वो होता है column minus one into row minus one. तो हम लोग फिर से क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। कॉलम क्या है, रो क्या है। तो हमारा कॉलम जो है यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा जो एक्सपेक्टेड वैल्यू का कॉलम जो था यहाँ पे देख सकते हैं, कॉलम कितना है one two three four five column है। रो कितना है, नेवर मैरिड एक, मैरिड टू, डिवोर्स थ्री, विडो चार, चार रो है, पाँच कॉलम है। इसको कॉलम बोलते हैं, एक दो तीन चार पाँच। अगर छः कॉलम होते तो छः लिखते। यहाँ पे रो कितना है, एक दो तीन चार, चार रो है और पाँच कॉलम है। सो जो हमारा कॉलम था फाइव माइनस वन कर देंगे इंटू रो कितना था चार, चार माइनस वन कर देंगे, इस तरह से कर देंगे तो हमारा जो आंसर आएगा five minus one four into four minus one three, तो हमारा डिग्री ऑफ फ्रीडम आ जाएगा ट्वेल्व। और हम लोग को सिग्निफिकेंस लेवल पता है ना कितना था, तो सिग्निफिकेंस लेवल था वो हमारा फाइव परसेंट एज्यूम किए थे, क्योंकि क्वेश्चन में गिवन नहीं था, फाइव परसेंट एज्यूम किए थे तो फाइव बाई हंड्रेड था, जो हमारा कितना लिए थे एज्यूम किए थे जीरो पॉइंट जीरो फाइव। तो हमारा जो सिग्निफिकेंस लेवल है ये मैंने जीरो पॉइंट जीरो फाइव इस तरह से लिखा था। आपको यहाँ पे बता दूँ जो क्वेश्चन में मैंने सिग्निफिकेंस लिया था फाइव परसेंट लिया था, यहाँ पे देख सकते हैं वो इस तरह से सिग्निफिकेंस लेवल यहाँ पे दिया हुआ है, लिख सकेंगे आप लोग। तो इसके बाद हमारा जो Chi Square है, तो ये Chi Square टेबुलेटेड, इसका जो वैल्यू है टेबुलेटेड का, ये इसको रेड पेन से नहीं लिखना था। सो जो Chi Square टेबुलेटेड का वैल्यू है ये आता है टेबल से, ठीक है। तो हम लोग का जो वैल्यू आएगा टेबल से twenty one point zero three, ये आपको टेबल से आएगा। तो टेबल कैसा कैसे आता है ये, चलिए आइए जानते हैं। तो आप लोग क्या करेंगे, टेबल में डिग्री ऑफ फ्रीडम देखेंगे, ये फ्रीडम देखेंगे और सिग्निफिकेंस देखेंगे। ट्वेल्व डिग्री ऑफ फ्रीडम है, सिग्निफिकेंस जीरो पॉइंट जीरो फाइव है, तो हमारा टेबल से जो आंसर आएगा ट्वेंटी वन पॉइंट जीरो थ्री आ जाएगा। तो आइए जानते हैं टेबल कैसे यूज करते हैं।
तो Chi Square टेबुलेटेड का जो वैल्यू आया था 21.03 वो इस टेबल से आया था। ये टेबल आप लोग एग्जाम में ले जा सकते हैं, आपके बुक के सबसे पिछले पन्ने में लास्ट पेज में दिया होता है ये टेबल, नहीं तो आप लोग गूगल से डाउनलोड करके ये टेबल ले जा सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो ग्रीन सर्कल लगा हुआ है डिग्री ऑफ फ्रीडम है 12, तो वो 12 हो गया डिग्री ऑफ फ्रीडम। और ये 0.05 जो टॉप में दिख रहा है रेड सर्कल के सबसे टॉप में, वो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस है। लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस कितना था हमारा 0.05 और डिग्री ऑफ फ्रीडम था 12। तो इस तरह से रेड सर्कल जो लगा हुआ है 21.03 वो हमारा आंसर है। इस तरह से हम लोग आंसर लिख सकते हैं। कभी-कभी टेबल में 21.03 के जगह पे 21.027, 21.04, सो उससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप अपने टेबल के अनुसार ये आंसर लिख सकते हैं। पर 21.0203 इसी तरह का होता है, सो उसमें आप लोग नहीं दिक्कत मानिएगा, आप लोग लिख सकते हैं। ये टेबल आपके लास्ट पेज में होगा। तो आप लोग जान गए होंगे किस तरह से आपका टेबुलेटेड का वैल्यू आएगा। तो चलिए आप लोग अब फिर से हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, आंसर की तरफ चलते हैं।
तो आपने टेबल भी सीख लिया है कि टेबल से किस तरह से ये twenty one point zero three value लिखेंगे, ठीक है। हमारा जो Chi Square कैलकुलेटेड था टेबल से आने के बाद, Chi Square जो कैलकुलेटेड हम लोग अभी अभी निकाले थे, यहाँ पे देख सकते हैं Chi Square कैलकुलेटेड था कितना आया था हमारा twenty three point five two, तो वही हम लोग यहाँ पे लिख देंगे twenty three point five two लिख देंगे। इतना पर लिखने के बाद आपको बता दूं ये बड़ा है कि ये बड़ा है, एब्सोल्युटली ये बड़ा है। सो यहाँ पे क्या है, Chi Square कैलकुलेटेड जो है वो बड़ा है Chi Square टेबुलेटेड से, ठीक है। अगर ये हो जाएगा तो इस वक्त क्या लेंगे, we reject null hypothesis and accept करेंगे, क्या एक्सेप्ट करेंगे, अल्टरनेट हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करेंगे। ठीक है, आपको यही समझना है। अगर ये छोटा होता, कैलकुलेटेड अगर छोटा हो जाता, टेबुलेटेड बड़ा होता, तो वी we reject नहीं होता, वी एक्सेप्ट नल हाइपोथेसिस होता है एंड रिजेक्ट अल्टरनेट हाइपोथेसिस होता है यहाँ पे। ठीक है, तो हम लोग क्या किए, नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट किए, एक्सेप्ट क्या किए हैं, अल्टरनेट हाइपोथेसिस लिए हुए हैं। तो एंड सो लिख के अल्टरनेट हाइपोथेसिस का जो हम लोग फर्स्ट में लिए थे आप लोगों को दिखा दूँ। सो लिख सकते हैं आंसर में, there is significance relation between marital station status and education qualification. अगर ये एक्सेप्ट करते तो ये आंसर लिख देते, ये एक्सेप्ट हुआ है तो इसका आंसर लिख देंगे, सॉल्यूशन खत्म। So there is, there is लिख सकते हैं significant relation between marital, marital status and educational qualification. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को इसी तरह का वीडियो के लिए, और कमती में वन के लाइक ज़रूर पुराना, इसका टारगेट वन के है। तो चलता हूँ, धन्यवाद।